हेलो फ्रेंड्स, आज भी मैं एक छोटा सा पैटन ही लेके आई हूँ, केवल 6 लोगा ये इस पैटन है, देखे ये इसका फ्रंट लोग है, बैक से ये कुछ ऐसा आएगा इस पैटन को आप अपनी किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हो, ये बहुत ही सुन्दर है, देखे इस तरीके से है, और आसान है बनाने में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनेगा इस पैटन को बनाने के लिए आपको थ्री के मल्टिपल में फंदे लेने हैं, प्लस दो फंदे अपनी एच के लिए एक्स्ट्रा लेने हैं, तो तीन फंदों की ये बिनाई है, तीन तीन की जोड में आप इसमें फंदे डालते जाएगा, और लास्ट में दो फंदे और डा है कि इस तरीके से सारे फंदों को हम सीधा सीधा बिन देंगे आ जाईए सेकेंड रो पे दूसरी सलाई है उल्टे साइट से एक फंदा हमने स्लिप करा एजस्टेच है अब यहां से हमारा पैटन स्टार्ट होगा तो यह दिखिए एक यह उल्टा फंदा ही बिनना है हमें ले एक दो यह कंप्लीट हो गया है पैटन फिर से अपने पैटन को दोर आएंगी तो देखिए यह जो यह बाला पहला फंदा है इसको हमने दो बाला पेटना है इस तरीके से और उल्टा ही बिनना है उसकी बाद दो फंदे उल्टे एक दो कंप्लीट हो गया है पैटन फिर से तो इस एक फंदे को दोबा लपेटेंगे ऐसे, फिर एक दो फंदे नॉर्मल तरीके से उल्टे बिनेंगे, ये कंप्लीट हो गया है पैटन, लास्ट में एक एज स्टेज में चाहिए, इसको हम उल्टा बिनेना है, अब आजाएए सीधी तरफ, थर्ड रो है, तो एक फंदा हमने स्लिप करना है, अब देखिए, ये जो दो बार धागा लपेटा था, इसको हमने इन दोनों फंदों के आगे लाना है, आगे की तरफ से, तो इन तीन फंदों को ट्विस्ट करेंगे, तो पीछे वाला जो ये एक फंदा है, ऐसे उठाएंगे, और इस तरीके से हमें इ इन तीन फंदों की बिनाई थी, फिर से अपने पाटन को दोराएंगे, तो इन दो फंदों को छोड़के, जो तीसरा वाला फंदा जो लपेट के बनाया है, हमने इन आगे लाना है, तो ऐसे, ऐसे करके भी कर सकते हैं, इस वाले फंदे को ऐसे उठाया, और इसको आगे लि आगे से, तो इस तरीके से, और इस फंदे को ऐसे उठायेंगे, आगे से हम इसको आगे लियाएंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, कम्प्रीट हो गया है पैटन, एक लास्ट की एज़े स्टिच है, इसको भी सीधा बिन देगे, अब आ जाईए, पोर्त रोपे पैटन की उल्टे साइट से, तो एक फंदा हमने स्लिप करना है, अब देखिए, यहां से हमारा पैटन स्टार्ट होगा, जो कि रिपीट होगा, तो दो फंदे उल्टे, एक, दो, और अब ये तीसरे वाले फंदे को दो बार धागा लपेट की बनाएंगे, एक, दो, इस त इस तरीके से, कम्टीट हो गया है पैटन, फिर सदोर आएंगे, तो दो फंदे उल्टे, तीसरे फंदे को हमने दो बार धागा लपेट की इस तरीके से बनाना है, कम्टीट हो गया है पैटन, लास्ट में एक है जिस तरिच मेचेएगी, तो इसे उल्टा बिनेंगे, आजा stitches है, तो अब हमने ये जो दो पीछे वाले फंदे हैं इसको हमें आगे लाना है पीछे से, इस तरीक इसे लेंगे पीछे की तरफ से ऐसे पकड़ेंगे और इस फंदे को हमने ऐसे करके लेना हैं और फिछे से इन दौनों को आगे लाना लिहां, ऐसे से लेट निल में चढ़ाया और फिर इन तीन फंदों को सीधा बिन देंगे एक दो तीन कम्प्रीट हो गया यह पैटन फिर से पने पैटन को दोहराएंगे तो देखिए यह दो बार धागा लपेट की बनाया है यह दो सिंपल पंदे हैं तो इन दोनों को पीछे वाले फंदो को आगे लाएंगे पीछे से ऐसे करके पीछे से लिया इस एक पंदे के आगे लाएंगे एसे करके पापस से left निल में चढ़ाएंगे और अब इन तीन फंदों को सीधा बिन देंगे एक दो 3 कम्प्लीट हो गया यह पैटन फिर से पने पैटन को दोहराएंगे तो फिरस इ ऐसे, ऐसे left needle में चठाया और फिर इन तीनों फंदों को सीधा बिन दिया एक, दो, तीन, complete हो गया है pattern, अब last की एक edge stitch बचेएगी इसको भी हम सीधा बिन देंगे 6, 3, 6, 6 लाई उल्टे side से इसमें सारे ही पंदों को उल्टा-उल्टा बिन के complete कर लेंगी सारे फंदे हम इस तरीके से उल्टा-उल्टे बिन लिए ये देखिए, एक बर हमारा ये pattern बन गया है, इस तरीके सिसका लोका आएगा तो जब आप इसे बड़ा बना होगी, तो ये कुछ ऐसा दिखेगा Thank you